जबंद आपके लिए Sellforce की next वीडियो लेकि Sellforce Admin की आज का जो हमारा topics होगा होगा Sellforce Admin की हमारा होगा workflow rules होता क्या है workflow rule काम क्या करता है आज हम यह पढ़ेंगे वह साफ में आपको मैं बताऊंगा कि फिल ट्रैक हेस्ट्री क्या होती है तो आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं फर्स्टली हम स्टार्ट करेंगे इस से स्टार्ट करते हैं वर्कफ्लो रूल से फस्टली आगे कि वर्कफ्लो रूल होता क्या है वर्कफ्लो रूल कुछ नहीं होता वर्कफ्लो रूल होता है ओटो द्रू पॉल्स वाला चल जए तो आप पर बॉर्ट यूस तरह से काम करता है कि आपने कोई डाला इसे माल या अपने दस रहा से आपने अपने लगाई है कि दस रहा है यह ज़ादा की जो भी टांजिशन हो उसकी एक डीम फिया यह ब्राइजर के पार चलिए तो आप क्या करोगे एक इसा क्रेटीरिया रहा हो तो आपको प्टेक häufig वह वाली मानी जाएगि फोक्रोक्रों के अंदर जो होते हैं आपके दो एक्षण होते हैं एक होता एक शन् की होता है कि यह आप अभी दस अजा से जादा कि चीज़ पर चेस की उसे अभी की अभी में चलिए तो यह हो गए मेरा immediate action प्रफॉर्म करना ठीक है और time dependent action क्या होता है कि वो particular date और time को action प्रफॉर्म करेगा ठीक है अब चलते हैं हम next ब्रफॉर्म के कुछ component होते हैं जो component का है क्रेटिरिया होता है इसने action होता है immediate action होता है और time dependent action ठीक है बट्फॉर्वर्म का क्रेटिरिया क्रेटिरिया होता है कि मान लोग condition जो मैंने आपको यहां पे define किया कि if condition कि यह काम होगा तो ठीक है नहीं होगा तो अगर इससे ज्यादा का होगा तो true होगा अगर उससे कम का होगा तो false होगा दिन हमारा आ गया आता है action action होता है कि वो उस कर्टीरिया मैच करेगा तो क्या action पर हो यह फिल्ड अपडेट हो ठीक है यह इमेल अलर्ट यह टास्क अपडेट हो ठीक है वह वाली चीज़े इस पर होगा immediate action क्या होगा साथ के साथ ही action perform करेगा ठीक है किसी time पर depend नहीं होगा और time dependent action हमेशा क्या होता वो particular time और date के लिए ही action perform करता है तो उस पर काम कैसे होता है आगी यह criteria जो होते है criteria आपके तीन तरह कि होते है criteria criteria are editing, criteria and editing it, criteria are every time it editing and make the criteria अब first आते criteria criteria में क्या होता है जो भी action perform होगा दो फस्ट टाइम चेक करेगा वो क्रेटिरिया को मैच कर रहा है या फोल्स है बस सेकंड टाइम चेक करोगे तो वो एक्षन प्रफॉर्म नहीं करेगा मिन वो क्या करेगा जब भी आप रिकूर्ट को क्रेट कर रहे हूं तब एक्शन परफॉंग करेगा जब भी आप उससे क्या करते हो हो क्रेट करते हूं मिं क्रेटिड का जब आप करोगे तब भी ये action perform करेगा अधरवाइस एक्षन प्रफोर्म नहीं करेगा क्रेटीड एंड एड़ेट क्रेट क्या होता है कि आप जब डालोगे तब भी ऑक्षन परफोर्म करेगा बट आप उसे गतिए करते हो तो भी अक्षन करता रहेगा। जितनी वारे अपडेट करता रहेगा। क्रेय goofy एब्री टैंंने केक्शन या मिझाच करें। साथ में जैसे आप ने कहा किया, उस कंडिशन को दवारा से एड़िट किया, तो भी वो कRI चेक करेंगा कि condition को match कर रहे हो कि नहीं कर रहे हैं, ठिक है, अब मैं आपको यह बताता हूँ कैसे काम होगा इसके उपर, आपको क्या करना है, salesforce के console के उपर जा ना है, ठिक, देन आपको क्या करना है, यहाँ से setup पे जाना है, ठिक है, जैसे ही आप setup पे जाऊँगोगा, यहां पे जाना है workflow rule and approval process तो आपको वो सारी चीजिए दिखेंगी create के अंदर, जैसे create के अंदर जाओगे तो यहां पे आए जाएगा workflow and approval process, तो आपको किस पे काम करना है workflow पे काम करना तो मैंने क्या क्या workflow पे tick कर दिया, बर्फलो में आपको बता दिया कि automated tool होता है ठीक है automated action perform करता है ठीक है अब workflow में क्या-क्य action होगे या वूमें आपको आगे चलके इसमें बताता हूं कि क्यों कौन से action होगे तो हम यह क्या करना है यह इसकी introduction है हमने क्या किया कि next कर दिया ठीक जैसे ही हम next गे तो बर्फलो उब्जेक्ट वाद दोनों पर किसी पर वी लगा सकते हुँ तो आपको औपजेक्ट चूज करना है कि कि किस ऑपजेक्ट पर वो रूप लगाना है तो मैंने बोला कि मुझे इनवॉइस के ऊपर वो रूप बूज चाहिए तो मैं यहां पर क्या करूंगा इनवाइस चेक क्राइच मैं चाहते हूं मैंने रख़ा कि फिल्ड अपडेट टिक क्यों क्योंक्य होग अपडेइट को या यहां से कि यह रोब का नाम आगया तेझ आपको नीची यह आना है ठीक है् क्रिटीरिया इवैलुइशन क्रिटीरिया क्या होता है मीन किस पे लगाना है अगर यहां पे लगाते हो created पर created और every time added पर आपका time dependent workflow रूल काम करता है ठीक है बट created and every time added it इस पर आपका time dependent रूल काम नहीं करता है इस वाले के उपर जो मैंने अभी select या इसके उपर time dependent workflow action कोई भी काम नहीं करता तो आपसे यह interview या exam में question भी आता है कि evaluation क्रिटीरिया के अंदर कुन सा रूल है जिसके उपर time dependent workflow action नहीं करता तो आपको बताना वो होता है created and every time it's added इस पर कभी भी यह रूल नहीं लगता अब मैंने क्या करना है कि मुझे अगर मैं credit पर टिक कर रहा हूं कि जब मैं criteria लगाता हूं criteria mean आपने बोला कि मेरा invoice का price अगर greater than होता है ठीक किस से 10,000 से ज्यादा होता है मैं जब भी एक create करते टाइम only वस create पर action परफॉं करें और यहां से next मैंने क्या या save and next ठीक है अब यह मैं आपको एक rule बता रहा हूं जैसे आप save करोगे तो यह बुलेगा immediate workflow action लगाना है यह time dependent workflow लगाना है मैंने बुला कि मुझे immediate चाहिए immediate क्या करेगा साथ के साथ mail करेगा इतो immediate के अंदर चार action आते हैं new task new email alert new field update और new out mode messaging ठीक है तो आप से पूच्छा जाता है कि immediate के अंदर कितने action होते हैं अगर कोई भी आपको बुचता कि workflow के अंदर immediate के अंदर कितने action होते हैं तो आपको उसको बताना है कि workflow के के अंदर immediate के अंदर चार action होते हैं फर्स्ट होता है new task second होता है new email alert sorry new email alert third होता है new field update वो fourth होता है new outbound messaging ठीक new task का mean क्या होता है task mean किसी user को आपने कोई काम दिया वो उसे particular date and time में complete करता है ठीक है करना होता है तो जब उसका ending time आता तो उसके पास system के उपर एक pop-up मन के आता है कि आपका task end होने वाला है तो उसकी चीज़ को हम क्या करते है new task new email alert क्या होता है कि मेरे पास email के through notification आना ठीक new field update mean जब भी कोई 10,000 से ज़्यादा की value डाले तो वो field update हो जाए दो हो जार हो जाए तो में क्या field को change करना new outbound messaging क्या होता है कि आप कहते हूँ कि जो अगर इसका price 10,000 से ज़्यादा है तो मेरे phone पे message आना चाहिए तो phone का message हो हमेशा new outbound message के through ही काम कर सकते हो आप ठीक है और थर्ट नीचे वाला आपता है मेरा time dependent time dependent होता है जो यह काम करेगा before and after कि जब भी यह जैसे कि आपने बोला कि मेरे कोई प्राइस का आपने कभी देखा होगा shopping का offer लगता है कि यह दो दिन के लिए shopping है थर्टी परसेंट और 50 परसेंट और तो वह वाले चीज होता है टाइम dependent action ठीक है और time dependent हमेशा क्या होता after या before after mean होता है बात में before होता है save होने से पहले ठीक अब हम चलते हैं पीछे तो हम अभी पीछे चलेंगे तो हम करेंगे पहले email date action तो मैं चाहता हूं कि क्या हो जाए कि new email alert आजाए तो new email alert आजाए तो मैंने यह action प्रफॉंग किया तो email alert का नाम लिखा मैंने ABCD आपको इभी नाम रख सकते हो ठीक है और यहां से आपको template चूज करने है तो यह communication template मैंने आपको लाज लेक्टर में बताया था कि communication template किस तरह से बंती तो आप एक बार यह lecture देख लएना तो आपको यहां से पता चल जाएगए कि communication template कैसे बनती है ठीक है कौन-कौन सी template होती है तो मैंने यहां से एक template चूज कर लिए ठीक जैसे ही आपने यहां से टेंपलेट चूज की आपको नीचे आना तो यहां से क्या हो जाए किस यूजर को जाए सेलफोर्स वाला यूजर जो अधिस्टेटर उसको नोडिविक्टीशन है और यहां से क्या कर दिया जिसकी मेल अडिशनल और किसको एड कर आता हूं तो मैंने इसकी यहां से इमेल आइडी क्या कर लिए कोपी कर लेते हैं यहां से तो मैंने क्या किया यहां पर गया और यहां पर जाके इमेल आइडी कोपी कर लिए जैसे ही मैं इमेल आइडी कोपी करूंगा यहां से तो यहां पर मैंने क्या कर दिया पेस्ट कर द यह तो लग गया मेरा email alert लगाया मैंने अब मैंने क्या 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 डंडन मीं सेव हो जाएं सेव होने के बाद आपको एक चीज और बता देता हूं बर्प्रो रूल बाइड डिफोर्ट हमेशा क्या रहता है help their that दें इसे अक्टीवेट करने के लिए आपको हमेशा क्या करना होता है activate पे टिक करना होता है देन यह एक्टीवेट होगा इससे पहले यह एक्टीवेट नहीं होगा अब आपको जाना है invoice कि अंदर तो जैसे ही, आप invoice के अंदर जाओगे और new पे tick क रोगी तिक है, new पे tick करने के बाद आपने क्या किया राजेश नाम लिखा तिक है, कुछ भी नाम ले सकते हैं आपका invoice का जो भी बिल का नाम होगा, यह answers कर लिए, status, कोई भी साइब ले अब मेरे प्राइब ज्यादा अब यहां से मैंने डेटी के और यहां से सेव जैसे ही में यह से प्या यह में भी यह मैच नहीं किया होगा तो यह विए आपको यह सब आप करें सुपर्ण Lake का गया यहतकि بين आपको क्या ओगना से जादा डाला है अब आपको क्या करना है आपके पास इमिल एक्शन परफोर्म हो जाएगा तो आप क्या करना है इसे एक बार रिफ्रेश कर लेना ठीक है क्यों कि अब ही आपके पास क्या जाएगी एक मेल आजएगी जसमेल पर आपको क्या टेंटर बनानी है देखो आप कि यह सेफो यह से बसे यह इसके अंदर कुछ भी लिखा तो इसके अंदर मैं लिखा था था ठैंक्स पूर यू cis Mhm vasya करिंख भारे और मैंने यह थी लिखा ओप यह तो हो गया मेरा एक एक्षिंट लूइंद अब दूसरा एक्षिंट प्रफोंग करना तो आपको यहां से शौटकट में भी चेक कर सकते कि क्रेट पर टिक करने के बाद यहां से क्या आजाना है यहां से आजाना आपका बर्फ्लो एंड अप्रूबल प्रोसेस पर आएंगे तो यहां पर बर्फ्लो रूल पर टिक कर देना तो आगे यही रूल आया यहां से हमने क्या किया कंटीन्यू कर दिया जैसे ही हमने कंटीन्य पे लगाना है तो आपने object यहां से select किया भूला कि मुझे चाहिए invoice के साथ तो आपने आई प्रेस करना है तो यहां से आपको invoice वाला यहां से दिखिया तो invoice पे उपर यहां से next कर दिया जैसे आपने next कर दिया तो आपको यहां से पुछेगा rule name क्या होना यहां极 अब लिख दिया field update जैसे आपको फिल्ड अपडेट करनी है तो फिल्ड अपडेट करने के बाद आपको यहां से क्या करना है पहले हमने created पे किया था अब मैं करता हूं created and every time added ठीक है तो यहां पर created and every time added मैंने क्या बताया कि एक बार तो हम जो डालेंगे वो ठीक है ठीक है यहां से पहले मैं कर देता हूँ फिर समझाता हूँ आपको इनवाईस का ना price लें ले लते हैं ठीक है प्राइस्सÖ अभी हम देखते हैं high price कहा आ गया इनवाईस के अंदर price ठाना यह मेभी invoice मुझे लग रहाए यह object कोई और आ गया ठीक है या फिर invoice डूडेट invoice number invoice bill यह मेरे हमें लग रहा है यह कोई और invoice आ गया तो आप कोई विखक्त नहीं है हम इसी पे ही करा लीते तो हमने क्या बोला कि invoice का ने यहां पे number नहीं आएगा तो आपको क्या करना पड़ेगा पहले चेंज करना पड़ेगा अभी हमने क्या किया इन्वाइस अब्जेक्ट चलक किया पहले मैंने कोई और दूसरा अभी हमने क्या किया इन्वाइस अब्जेक्ट किया तो मुझे लगाना है फिल्ड अपडेट पर ठीक है तो मैंने क्या किया मैंने अ आपको नीचे आना नीचे आने के बाद यहाँ से क्रेटिरिया होता है यह तरह को होता है या क्रेटेरिया अर्मेट तो मैंने कौन से लिए मैंने क्रेटेरिया यह होना चाहिए कि इन्वाइस का प्राइस greater than होना चाहिए, ठीक है, 10,000 से 20,000 से जादा, ठीक, और यहां से save and next, जैसे ही मैंने save and next किया, अब आपको क्या करना है, आगे जाना, आगे जाते ही आपको यहां पे क्या लग जाएगा, यहां पे देखो time dependent action यहां पे नहीं देख रहा है, क्योंकि यह यह using नहीं करता, तो आ आपको कोई भी interview में पूछे, तो आपको इसी तरह से बताना है, और आपको क्या आएगा, अब आएगा, immediate workflow action पे मैंने क्या लगा है, new field update, जब भी उसका price क्या हो जाए, 10,000 से जादा हो जाए, sorry, 20,000 से जादा हो जाए, तो field update हो जाए, ठीक है, तो field update क्या होती है, field update, ठीक प्राइज वाली ठीक है, प्राइज वाली यहां से करती है, next, या फिर प्राइज या, name update कराना, तो name update करवा देना, ठीक है, तो आपको जो करना है, तो गो कर लेना, हमने बुले, चलो हम क्या कर देते है, status, मी जब 10,000 से जादा हो, तो उसका status क्या हो जाए, 20,000 से जादा ह से मैंने save किया, और यहां से क्या कर दी, add down करती है, ठीक, done करने के बाद आपका क्या होगा, active करना होता है, workflow rule, जैसे अपने workflow rule active कर दी है, यहां से invoice पे गही, invoice पे जाने के बाद आपको क्या करना है, new पे tick करना है, जैसे आप new पे tick करते हो, तो यहां पे आपने नाम लिख जैसे कि रोहीत ठीक और रोहीत नाम लिख दिया अब उसे का बायर मैंने आपको पहले ही समझाया हुआ था बीछे की वीडियो में देखो गए तो यह भी आपको आपका इस तरह से होगा और जो मैंना ओप्शन लिया था है एबरी टाइम एडिट उसे मैं यहां से अब इसे द्वारा एडिट करूँगा तो फिर यह क्रेटीरिया को देखेगा ठीक है तो क्रेटीरिया को हर बार चक करेगा अब देखना कि आप इतना इतना मैंने क्या कर दिया इससे ओपन कर दिया तो यहां से से कर दिया से कर दिया से लत जहते हो अगर मैं फिर इडिकर मैंने क्या वोड़ा आपको कि जितनी वार एडिट कर दो करोगे उतनी बार वो क्या करेगा नोटिफिकेशन आपको देता रहेगा तो यहां से इतना डाल दिया ठीक है अब सेब करों जैसे सेब किया तो मीन क्या क्रेटीरिया को मैट करता रहेगा एंडिट इसमें क्या होगा क्रेट में क्या होता है क्रेटीड होता है एडिट में क्य क्रेट के वाद आपको जाना आपको अबibly दिक करना यह लूझा करूल यह से करना है आपको नियूर बनाते हो नियूर का यहां से कट्प्य है 不行 करना है तो मैंने एंदक कर आ दो अब्जेक्ट अबट हमारे वाला यह है तो हमने यहां से नेक्स्ट कर लिया अब मुझे इन्वाइस पर किस पर लगाना है तो यह मैंने आपको रूल पर बता दिया यह रूल का नाम कुछ भी रख सकते हो ठीक है रूल का नाम रखने के वाए ट्रेटिट एंड एनी टिक है बेंदर कोड आठ रिस्ट नोट में टक टिरिया एडिट तो उसे अपडेट नहीं करेगा तो यहां से हमने क्या कर दिया मैंने आप लिया यहां से प्राइस प्राइस के बाद मैंने यहां से खिया लिया प्राइस प्राइस के बाद मैंने यहां से ग्रेटर दें ग् 30 thousand 30 thousand लिए और इसे सेप कर दिया मैंने इसे cancel किया अब यह द्वारा से बाहर ही आगया ठीक है तो बाहर आने के लिए हमें क्या करना बैक जाना है ठीक है अब यहां से बैक जाना है ठीक है बैक जाने के बाद यहां से क्या आगया यहां से कोई एक चूज करना है, Communication Template भी मैं, यहां से चूज करना लिए, चूज करने के बाद, हमारा Communication Template का काम होगा, किस यूजर को मेल जाना चाहिए, इस यूजर को, और किस Email ID पर जाना चाहिए, इस Mail ID पर, और यहां से मैंने क्या करते है, करने के बाद मैंने क्या किया इसे कर दिया एक्टिव करने के बाद अब यह क्या करेंगा को देखेगा तो आपको जाना इन्वोइस पर जाने के बाद क्या होता है नियू पर जाने के बाद आपको यहां से क्या करना होता है यह आप कर दिया तो ये लेने के बाद आपको नाम लेने के बाद क्या होता है यहां से लेना ओता है यह जादा मेल तो बिलाइजेगी फूर आइडी से बनाज होगा उस मिला डिक करनाँ है तो एक वार यहां से मैंने कंएड़ेट करणें अzufस्ति काम यह अब कर सकते तो अधिडित करने करने के लिए आपको क्या करना है यह वाला यहां से गए ठीक है यहां से गए एड़िट करेंगे एड़िट करने के बाद यह द्वारा फिर चेक करेंगे और कंडिशन को मैच करता है कि नहीं करता है ठीक है तो मैंने यहां से यहां से सेफ कर दिया सेफ करने के बाद यह यहां होने के बाद हम आते हैं फिल्ट रैक हिस्ट्री का आपका काम क्या होता है देखो किसी भी फिल्ड के अंदर आप क्या काम कर रहे हूं ठीक है लास मोलिवकेशन कब की थी क्या की थी तो वो सारा ही किसके यहां से घलत होगे ठोड़ा से यहigorना ओपड़ेगा यहां से घलित होगे थोड़ास तो यहां से जाना है। अधिन प saben वीआ औ्ध्यक्त के वाद फिक करूँ जैसे उप उप्छुन आ चाहिए। जैसे आप इसने अधली डिटका यहां कि ट्ञ से एड़ीट करने के वाद आपको क्या हो आधिट करो एड़िट करने के बाद आपको क्या करना फिल्ट ट्रैक हिस्ट्री पे ये देखो फिल्ट ट्रैक हिस्ट्री ये वाला ओप्षन होता है इसे टिक कर दो और उसके बाद इसे सेब कर दो जैसे आप सेब कर दोगे तो फिल्ट ट्रैक हिस्ट्री सेव हो जाईए सेव होने के बा आपको क्या करना है यहां से जाना है आपको यहां पर ही तेज़्व झानला है फ्रिटॉक्री तो आपको आना उपर फिल्ड में अभी ने दिखारा तो simple history को हमें क्या करना एड़िट करने के लिए हम जा रहे हैं एक हिनट यहां से option चक करते हैं हम तो यहां पर आएगा simple history simple history आपको देखेगा simple history यहां से यह हो गया जैसे कि आपको एक वार यहां से नीचे आना है ठीक कि नीकट आते चलना नीचे आता है चलना और यहाँ पे एक option दिखाए आपको जो ट्रैक हिस्ट्री है वो देखने के लिए आपको क्या करना था मैं ने पहले आपको बताया था कि यहां पे जाना PS peskyooin यहां में दिखेगा फील ट्रैक हिस्ट्री ठीक है यहां पे अभी मैं जाके अब्चेट स्लेक्ट करूंगा किसके किसके ओपर लगानी है जैसे डिप के ओपर ओनर की ऊपर स्टेटर्स के के ऊपर ठीक है और इन्वाइस किसके ऊपर सब के ऊपर चाहिए मुझे फिल्ट ट्रैक हिस्ट्री तो यहां से फिल्ट ट्रैक हिस्ट्री सेव होती है जैसे मैं यहां से क्या करूंगा इसे सेव कर दूंगा ठीक है जैसे मैं फिल्ट ट्रैक हिस्ट्री सेव कर देता हूं सेव करने के बाद फिर ट्रैक इस्ट्री आपकी यहां पे दिखेंगे तो दिखने के लिए आपको क्या करना है एक और यहां से क्या करना आप जाना है पेज लियाओट पे आपको जाना पड़ेगा यहां से आपको नीचे आना है ठीक है अब मैंना यहां से ट्रेस करती है आपको को आना है नीचे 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 यहां से आना से आना है भी करना है इस पे ऊपर ऐडविट करहोगे एड़िट करने के बाद आपको यह ांसे च्ल hall चाले के बाद यहां से आपको तो दिख चाएंगे फिल्ट्र की से स्टिघ्र Лघ सीगे पहले से अब जारा रहोगा कि ते स्फिल हमें यहां से करते हैं और कि % करते हैं कि एक मिनेट का टाइम यहां से क्यां कि हमारे थेफ्ण हों है उंहें हम बंद करते हैं यह आपको देखेगी यह दिखेंगी का Aa यहां पे रख लो यहां पर जो कहा害 तो यह आ गय déc— पर रखने है सुटक एक बटन आ प्को ले ले लेना Wow यहां पर छोड़ दो यह आ गया इसके बाद इसके बास से करना टीक तो तो फिल्ड हिस्ट्री जाने की आपको क्या पताया कैसे कैसे चाना है यहां से प्टेट कर दिया आपडेट करने के बाद यह क्या होगा यह वहाद छीज होगी आपकी क्या होगे fill track history. इस चीज को कहते है fill track. मैंने बता तिया कि कैसे लगती है. आज का topic करते हैं, कि आपको ये बता चल गए कि approval process क्या होता है, ये क्या होता है और fill track क्या होता है. ओस फ alimentos मैं मैं आपको बताँना approval process and थोड़े से आपको बताँना security. security rule एक organization के अंदर कैसे कैसे काम करते हैं चलो आज का topic हम यही wind up करते हैं Thank you